यह कदम्ब का जो वृक्ष है, भगवान श्री कृष्ण का प्यारा कदम्ब, इस कदम के पेड़ के अंदर निश्चित रूप से वह और भी बहुत सारे औषधीय गुण हो सकते हैं, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण योगी राज थे, योगियों के योगी थे, उन्हें विविध आत्मविद्याओं के वो वेत्ता थे। तो निश्चित रूप से यदि उनको यह वृक्ष प्रिय था, यदि यह पेड़ उनको बहुत पसंद था, तो निश्चित रूप से मैं समझता हूँ कि इसके अंदर वह बहुत सारे औषधीय गुण निश्चित रूप से होंगे। Ayurveda के ग्रंथों में हमने कदम के बहुत सारे गुणों को ढूंढने का प्रयत्न किया, कुछ प्रयोगों को हमने किया भी अपने जीवन में, अपने रोगियों के ऊपर, परंतु हमने जहाँ तक इसके विषय में मैं समझता हूँ कि इस पेड़ के प्रति जो हमारी श्रद्धा है उस हिसाब से इसके जो आयुर्वेदीय प्रयोग होनी चाहिए, मैं कहता हूँ कि उसके ऊपर हमें और कार्य करने की आवश्यकता है। अभी इस विषय में हमने पाया कि जैसे आपके पैरों में सूजन है और चोट लगी हो, कहीं से आप गिर गए हों, कुछ भी हो गया हो, कदम्ब के पेड़ की छाल को और पत्तों को उबालिए, खूब उबाल करके उसमें थोड़ा सा आप सेंधा नमक और मिला दीजिए। यदि आप करते हैं सिकाई और गर्म पानी से झराई करते हैं तो उससे इसमें पूरा आपको मिलेगा लाभ। तो इस तरह की सूजन के लिए, दर्द के लिए भी यह पेड़ बहुत अच्छा काम करता है। हालांकि इसकी जो टहनियाँ हैं वो कमज़ोर होती हैं। जो कदम का जो पेड़ होता है उसकी जो लकड़ी है वो बहुत मजबूत नहीं होती है, परंतु आपको सूजन है, दर्द है तो कदम के पत्तों को और छाल को उबाल करके उस पैरों की सिकाई करिए, गर्म पानी से झराई करिए, उसमें थोड़ा सा आप सेंधा नमक और मिला दीजिए तो बहुत ही अच्छा प्रयोग है। इसके अतिरिक्त यदि आपके मुंह में छाले हैं तो मुंह के छालों के लिए भी यदि और कुछ नहीं तो इन कदम के पत्तों को साफ करके इन पत्तों को धीरे धीरे आप चबाते रहें, चबा चबा करके उस लार को बाहर निकाल दें तो ये आपके मुख के छालों के लिए बहुत ही लाभकारी है। जब मुख में घाव होता है, छाले होते हैं तो भयानक पीड़ा और परेशानी होती है। है छोटी सी बीमारी पर है बहुत कष्टदायी, बहुत पीड़ादायी बीमारी होती है, तो उसके लिए भी यह बहुत ही लाभकारी है।